हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? पहले हम आपको अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट दिखा देते हैं। जैसे देखिए मेरा स्टेट है बिहार सरकार, तो यहाँ देखिए बिहार सरकार है। फिर है पुलिस वरीय अधीक्षक कार्यालय, यहाँ जिला का नाम है, जो जिला आपका होगा वहाँ लिखा है। फिर है कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, यहाँ एप्लीकेशन नंबर है। यहाँ देखिए अट्ठाईस दस दो हज़ार बाईस को मेरा बन के तैयार हो गया, मतलब इसी महीना। अब देखिए यहाँ जो है, यहाँ देखिए कैंडिडेट का नाम है सुमन सौरभ, फिर रामनंदन पिता का नाम है, फिर रेसिडेंस है, फिर पोस्ट ऑफिस है, फिर पुलिस स्टेशन है, फिर डिस्ट्रिक्ट है, फिर वेरी देखिए character verification has been done by S H O, थाना का नाम था यहाँ। At the address of candidate is correct and has been found address from January 2019 to January 2021, मतलब आज तक डेट, आज के डेट तक दे जाएगा। They work as a student as no anniversary entry has been found against him police station record. Based on based on this character certificate government service permanent contract basis, मतलब यहाँ दिया है कि पर गवर्नमेंट सर्विस के लिए has been issue for the work, its validity is done only for six month from the date of issue, मतलब जब से ये इशू किया उसके छः महीना बाद तक। अब फिर देखिए लास्ट में है कि फिर यहाँ साइन है रंजीत कुमार सिंह का, ये अट्ठाईस को ही साइन हुआ है। फिर देखिए ये पुलिस स्टेशन मेरे डिस्ट्रिक्ट का नाम था। ये तो मेरा करेक्टर सर्टिफिकेट हो गया।
हेलो फ्रेंड, अपने भाई के चैनल को सपोर्ट करें दोस्तों और सब्सक्राइब एंड शेयर करो, शेयर ज़रूर कर देते। Thank you.
Hello friend, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और सब अच्छे से चल रहा होगा। देखिए ये मेरा कैरेक्टर सर्टिफिकेट है। अब ये वीडियो देखिए खास तौर पे उनके लिए है कि जिनका डीवी हो गया और मेडिकल हो गया। डीवी और मेडिकल हो गया तो डॉक्टर बोल ही दिए होंगे कि you are fit लगभग, तो अब उनका पैनल लिस्ट आना बाकी है। तो इन दिन में आप क्या करें कि आप है ना कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। तो इस वीडियो में हम मेनली यही बात करेंगे कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट कैसे बनता है और मेरा जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है ना वो कैसा है, हम पूरे डिटेल से आपको दिखाएंगे। तो आइए देखिए हम लोग गूगल पे आ चुके हैं। गूगल पे हम लोग सर्च करते हैं RTS. देखिए RTS सर्च किए हैं। अब R T P S four three two, ये ये तो मेनली देखिए मेरे बिहार के लिए है, इसी तरह सभी सभी स्टेट के लिए होता है। अब देखिए अब ये जो है ना RTS सर्विस में पहला जो था जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, फिर होम डिपार्टमेंट में आइएगा ना तो यहाँ देखिए इशू से इशुएंस ऑफ कैरेक्टर सर्टिफिकेट है। अब देखिए कि ये खुल रहा है और ये खुल गया। तो यहाँ देखिए एक चीज़ इसमें है कि अभिवादन में कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे देखिए यहाँ इंग्लिश डाल दीजिएगा, यहाँ मेल डाल दीजिएगा या फीमेल है कुछ भी। अभिवादन में आप श्री भी दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। फिर नेम है, हिंदी में नेम है, फिर फादर नेम है, यहाँ फिर पिता का नाम है, फिर मदर नेम, माता का नाम, नेम ऑफ हस्बैंड है, फिर पति का नाम, मोबाइल नंबर है, ईमेल है, स्थानीय पता, ये सब है। पूरा एड्रेस डालिएगा। लास्ट में देखिए क्या है, कि थाना है, स्थानीय आपका जो आप जहाँ रहते हैं वो किस वार्ड में, मतलब ग्राम पंचायत है कि नगर निगम है कि नगर परिषद है, ऐसा डालिएगा। जैसे ग्राम पंचायत फिर डालिएगा। फिर एक फ़ोटो चूज कीजिएगा, फिर पेशा चूज कीजिएगा। अभी तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट, नहीं तो अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब कर रहे हैं या निजी सर्विस में, इसी तरह। फिर आप ये है कि आवेदन का उद्देश्य क्या है, तो हम लोग का है तो सरकारी नौकरी है तो इस ये वाला टिक कीजिएगा, सरकारी सेवा में अस्थायी अनुबंध के आधार पर नौकरी। अब आते हैं, अब ये है कि पिछले बार दो वर्षों का अधिवास वृत्तांत, तो मतलब पिछले दो वर्ष आप कहाँ थे, तो अस्थायी पता है, अस्थायी दीजिएगा। फिर आप जिला दीजिएगा जो जिला में आप रह रहे हैं, फिर थाना, फिर एड्रेस, महीना इतना से इतना तक, फिर देखिए लास्ट तक है। अब है कि apply of the office, apply to the office, मतलब ये तो अपने आप ले लेगा जब आप कीजिएगा ना, एसपी ऑफिस ले लेगा, फिर ओटीपी डालेगा, सबमिट कीजिएगा। ये सबमिट करने के बाद आपको एक और ऑप्शन आएगा आधार कार्ड का पीडीएफ डालने का, तो वो अभी डाल दीजिएगा। अब आप हम अब हम आपको दिखाते हैं कि अप्लाई करने के बाद जो फॉर्मेट आता है ना वो कैसा रहता है। देखिए जब आप अप्लाई कीजिएगा ना तो इस तरह आएगा आपका कुछ फॉर्मेट, जैसे देख लीजिए इसमें कि लोक सेवा का अधिकार है, ये आवेदन की तिथि है तेईस दस दो हज़ार बाईस को हम आवेदन किए थे। सेवा का नाम है पुलिस अधीक्षक, आवेदन संख्या, आवेदक का नाम, पिता रामनंदन सिंह, पति का नाम नहीं, जिला, प्रखंड, ग्राम, थाना। चौदह दिन लेता है, चौदह दिवस कार्य दिवस है। फिर है अनुमंडल, ग्राम पंचायत, डाकघर, आवेदक संख्या। और इसके बाद जो बन के आएगा वो देखिए फिर कैसा रहेगा, वो फिर ऐसा रहेगा फॉर्मेट उसका ये रहेगा कि बिहार सरकार post character certificate, application number, दिनांक, Suman Saurabh, Ramnandan Singh, post office, police station, district, character has been done by S H O. देखिए क्या क्या है। फिर S H O has confirm inform the name and student adverse found against him, police station record based on this character certificate, government service on permanent contract basis. तो ये परमानेंट ये कॉन्ट्रैक्ट गवर्नमेंट सर्विस में has been issue work of the validity. अब फिर इसी तरह रहेगा। चलिए ये वीडियो अच्छा लगे तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए थैंक यू।